नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की हमारी चर्चा है प्रॉब्लम्स की, यानी कि हमारे जीवन में कई बार कुछ प्रॉब्लम्स अचानक से आ जाती हैं। किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स अचानक से आ रही हैं, चाहे वो बीमारी हो, चाहे किसी तरह का धन नुकसान हो, किसी तरह का एक्सीडेंट हो, या फिर कई बार बच्चों के स्वभाव में कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव आना शुरू हो जाता है। देखिए, आजकल का समय ऐसा है कि बच्चे अगर कहीं पर परेशानियां क्रिएट करना शुरू कर देते हैं तो अभिभावक जो हमारे पेरेंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं, क्योंकि देखिए बच्चों के लिए बहुत कुछ किया जा रहा है, अगर वही ऐसा कुछ करेंगे तो परेशानियां तो नेचुरली बढ़ेंगी। अब मान लीजिए कहीं नींद की दिक्कत आ रही है, कहीं आपका धन का नुकसान हो गया है, कोई आप ऐसा काम करना चाहते हो जिसमें कि आपको डर है किसी तरह का अड़चन ना पड़ जाए, कोई अचानक से दिक्कत ना आ जाए, आपका करियर सी, सीधा साधा चल रहा है पर अचानक से कहीं पर कोई दिक्कत आ गई, आपके ऑफिस में कहीं प्रॉब्लम हो गई, कुछ भी किसी भी तरह की ये प्रॉब्लम्स हैं तो उनका सलूशन आज मैं ऐसा देने वाला हूं जो कि आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हो। तो उपाय जो होगा वो कैसे किया जाएगा और इसके पीछे लॉजिक क्या है वो भी आपको समझाया जाएगा, ताकि उपाय करते हुए आपको पता रहे कि ये उपाय किया जा रहा है ऐसे तो इसके ऐसे फ़ायदे आएंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये परेशानियां जीवन में क्यों आती हैं। जब भी कोई अचानक से परेशानी आए तो आप समझ जाना कि ये बुरे राहु के प्रभाव हैं। बुरा राहु ज़रूरी नहीं कि हमेशा ही बुरा रहे। कंडीशंस यानी कि शैतानी करने का जिस समय मौका मिल जाए राहु को, उस समय वो अपनी शैतानियों से बाज नहीं आता और हमें परेशान करता है। हम अगर देखें तो राहु सोच भी है जो कि हमारे विचारों में उथल पुथल मचाता है। कई बार इंसान बहुत नेगेटिविटी की तरफ चला जाता है, अचानक उल्टे सीधे ख्याल आने शुरू हो जाते हैं, रात को बुरे बुरे सपने लेता है, डरता है, एक कॉन्फिडेंस कम हो जाता है और लोगों के साथ व्यवहार भी ख़राब हो जाता है। जब व्यवहार ख़राब होगा तो ऑलरेडी हमारे जो रिलेशंस हैं जो अच्छे चल रहे थे वो ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। तो इन्हीं सभी का उपाय, अगर मैं राहु की बात करूं, वैसे इन जनरल देखिए जिसके पास कुंडली है वो भी ये उपाय कर सकते हैं, जिनके पास नहीं भी है वो भी ये उपाय कर सकते हैं। किसी के लिए कोई बाउंडेशन या लिमिटेशन नहीं है, क्योंकि परेशानी ही एक लक्षण है जिसको पकड़ के आप ये उपाय करेंगे। पहले तो ये समझ लीजिए कि जो राहु है, राहु की कारक वस्तु क्या है और इसको कंट्रोल कैसे किया जाएगा, इसके साथ साथ हम और क्या जोड़ेंगे, क्योंकि राहु के देखिए हर एक परेशानी के अनुसार कुछ उपायों में हम फेरबदल करते हैं जिनसे कि उन परेशानियों से निजात पा लें। अगर हम यहाँ पर ये उपाय कर रहे हैं तो इसका लॉजिक और इसका सीधा इफेक्ट उन प्रॉब्लम्स पर पड़ेगा जो कि अचानक से खड़ी हुई हैं। और यहाँ पर शक्तियाँ हम ऐड करते हैं क्योंकि शक्तियाँ जो होती हैं कारक वस्तुओं से होती हैं, जैसे कि जौ राहु की कारक वस्तु है, पानी चंद्रमा की कारक वस्तु है, और तीसरी यहाँ पर जो चीज़ होगी वो इस्तेमाल होगी वो होगी गुड़, क्योंकि गुड़ जो है मंगल की कारक वस्तु है।
अब मान लीजिए कि बच्चों का स्वभाव कहीं उतार चढ़ाव वाला आ रहा है, बच्चे बहुत चिड़चिड़े हो रहे हैं, बात नहीं समझ रहे हैं, आप पढ़ाई में ध्यान नहीं दे रहे हैं क्योंकि आजकल एग्ज़ाम्स भी आने वाले हैं, बच्चों की तरफ ध्यान देना है, बच्चे कहीं बीमार तो नहीं रहते हैं, उनका ध्यान इधर उधर तो नहीं जा रहा है, गैजेट्स में ज़्यादा तो नहीं घुस गए हैं। इस तरह की परेशानी के लिए पहले बच्चों के लिए ही हम बात करते हैं। बच्चों के लिए क्या करना है, आपको एक कोई घर में बड़ा सा बर्तन ले लीजिएगा, स्टील की कटोरी या कटोरा टाइप का आप ले लीजिएगा, प्लास्टिक का भी ले सकते हैं। उसके अंदर एक मुट्ठी जौ डालिए, थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और इसको रात भर भीगने दीजिए। ये काम करना है गुरुवार को, रात को गुरुवार को भीगने रख दीजिए। सुबह जब ये उठोगे तो यानी कि वहाँ रखना है जहाँ बच्चा सोता है, वहाँ रख दीजिए। और सुबह उठ के ये सारी जौ निकालिए, इसके ऊपर एक गुड़ की डली, थोड़ा सा गुड़ रख लीजिए। गुड़ रखकर आपको ये जाकर गाय को देना है। अब गुरुवार को ये आपने काम किया और शुक्रवार की आपने सुबह जाके गाय को दे दिया। या तो गुरुवार को भिगा दीजिए, शुक्रवार को दे दीजिए, या फिर आप मंगलवार को भिगा दीजिए और बुधवार को दे दीजिए। अब ये दो दिन हैं, यानी कि भिगाना कब है और देना कब है। एक दिन पहले भिगा दिया और उस दिन दे दिया। बुधवार को देना है और शुक्रवार को देना है, तो एक दिन का आगे आप जोड़ लेना। अब आपने ये काम करना है, बच्चों की किस किस प्रॉब्लम को ये कंट्रोल करेगा, किसी तरह की बीमारी, किसी तरह की परेशानी, हेल्थ में कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव, दिमागी परेशानी, सोच में परेशानी, बिहेवियर में कहीं ना कहीं परेशानी, इसको कंट्रोल करेगा। अब बात करते हैं करियर की। देखिए बच्चों को तो हमने सेट कर दिया, अब बात करते हैं करियर की। जो करियर पिताजी या माताजी कहीं पर उनकी दिक्कत आ रही है तो उसको सही करने का सिंपल तरीका एक समझिए। इसी तरीके से आप भिगाइएगा और भिगा के जाके आपने गाय को अगले दिन दे देना है। अब कई बार ये कंडीशन, ये उपाय चेंज होता है, उसके लिए जब राहु लगन में हो यानी कि फर्स्ट हाउस में हो, तब हम कहते हैं 400 ग्राम गेहूं, 100 ग्राम गुड़ रखकर थाली समेत ये आपने मंदिर में दान कर देना है। देखिए उपाय का जो तरीका है बदल जाता है। जिसकी कुंडली में भी राहु लगन का है वो ये उपाय कर सकता है। राहु लगन का है तो इंसान को दिमागी परेशानियां भी देता है और बीमारियां भी दे देता है। तो उसके उपाय ये होते हैं कि जौ को दूध में भिगा के और जल प्रवाह करते रहिए। बाकी अगर मान लीजिए कंडीशंस नहीं है, हेल्थ की आप प्रॉब्लम आ रखी हैं या करियर की प्रॉब्लम आ रखी हैं, तब भी आपको यही रेमेडी करनी है, गाय को दीजिए, क्योंकि गाय को देना ज़रूरी है। अब जो मंगल की कारक वस्तु है उससे आपका मंगल और साथ ही साथ जो मीठा था और जो जौ राहु की वस्तु है और दिया हमने किसको, गाय को, किसी भी तरह के नेगेटिव अंश को वो गोबर बना के निकाल देती है। ये होता है एक शुक्र का प्रभाव। शुक्र के जरिए हम जौ यानी कि राहु और मंगल इन सबको सही कर रहे हैं। जब शुक्र कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होगा ना, तब इस केस में इंसान के अंदर एक आलस से जागेगा, वो सिर्फ सोचेगा, काम नहीं करेगा। समझ लीजिए यहाँ पर शुक्र कमज़ोर के लक्षण है। अब शुक्र कमज़ोर के हज़ारों लक्षण हैं, वो बात की बात है। बस इतना समझ लीजिए आपके शरीर में आलस आना शुरू हो गया, काम को टालना शुरू कर दिया ना आपने, तो समझ लीजिए शुक्र कमज़ोर है। ऐसे केस में जब चीज़ें गाय को पहुंचाई जाती हैं, गाय को हम देते हैं तो पुण्य लगता है, इसका असर भी आता है, शुक्र मजबूत होता है, अच्छा होता है। अब इसके साथ साथ मान लीजिए रात की नींद नहीं आ रही है, डिस्टर्बेंस बहुत हो रही है, घर में क्लेश है, बेमतलब के झंझट है, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम है, कुछ भी है, इसको इस तरीके से उपाय करिए। रात को भिगाइए, दिन कोई भी रख लीजिए आप, आप मंगलवार को भिगा दीजिए और जाके बुधवार को दे दीजिए, या फिर आप गुरुवार को भिगा दीजिए और शुक्रवार को दे दीजिए। इस तरह से आप कर सकते हैं। ये उपाय बहुत सिंपल है, ये कर सकते हैं।
लाल किताब की सभी सामग्री अब आप मेरी Whattsapp Catalog पर आसानी से देख सकते हैं और आप अपने एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं।
सर्दियों का समय में जिनकी कुंडली का भी राहु डिस्टर्ब है, वो घर में आग जलाकर ये हाथ सेकना वगैरह बंद करो। बाकी क्योंकि राहु धुआं है और जितना धुआं घर में क्रिएट करोगे, खासकर वो धुआं जिसमें आप सांस नहीं ले पाते हो, धूप बत्ती, हवन, इनके धुएं से कोई मैटर नहीं है। जो आग जलाते हैं, लकड़ियाँ, उपले, कंडे ये जलाते हैं, इनके लिए प्रॉब्लम है। ये थोड़ा सा अवॉइड करें सर्दियों के दिनों में, ये मत करो वरना प्रॉब्लम आएगी आपकी। काले नीले कपड़े अवॉइड करिए, बच्चों के चाहे अपने किसी के भी। इस समय में थोड़ा लोग डार्क कपड़े पहनते हैं, थोड़ा लाइट कलर को भी शामिल करिए। बाकी इसके साथ साथ बच्चे को आप तीन धातु का कड़ा पहना सकते हैं। आप तीन धातु से याद आया, पीतल के छल्ले अभी कुछ दिन पहले थोड़े से आए थे, इतनी भारी डिमांड थी कि पूरे नहीं हो पाए, किसी तरीके से जहाँ से तैयार होते थे नहीं हो पाए। अब दोबारा से फिर आ रहे हैं और बढ़िया क्वालिटी के आ रहे हैं, आप सब लोगों को मिलेंगे। देखिए मेरे पास हर तरह की ज़रूरतों के हिसाब से चीज़ें होती हैं। कई लोग ये कहते हैं कि अभी जेमस्टोन मैंने सब्सटीट्यूट पे एक वीडियो बनाई थी, वो कहते हैं कि ये सब्सटीट्यूट तो काम नहीं करते हैं, ये महंगे रतन बताइए। मैं देखिए भाई साहब, मैं सीधी सी बात कहता हूँ, एक परिवार में एक माँ के चार बच्चे हैं, एक बच्चा अच्छी जगह सेटल हो रखा है, एक बच्चा अभी स्ट्रगल कर रहा है, तो माँ के लिए तो प्यार सभी बच्चों के लिए होगा ना, उसके चारों बच्चों के लिए होगा। तो इसी तरीके से मैं एक गुरु की पदवी पे बैठ के उन सभी लोगों के बारे में सोचता हूँ जिसके पास जेब में पैसा है उसके बारे में भी, और जिसके जेब में पैसा नहीं है उसके बारे में भी। तो एक चीज़ का समझ लीजिए, जब आप श्रद्धा से कोई भी चीज़ पहनोगे ना तो वो असर करेगी, नहीं तो आप लाखों करोड़ों की चीज़ पहन लो, जब असर नहीं होगा ना तो नहीं होगा। वो कहावत भी है ना कि जब लिखा हो किस्मत में घिसना तो क्या नींबू पानी और क्या रसना। तो इस तरीके से थोड़ा सा हर एक वर्ग को सोचना पड़ता है कि किसके लिए क्या ज़रूरत है। ये छोटे छोटे उपाय बता के ही मैं आप लोगों का भला करता हूँ, महंगे उपायों के चक्कर में कभी नहीं डालता हूँ मैं आपको। आपका किस तरह से फ़ायदा हो, मेरा बस यही उद्देश्य होता है। रोज़ मैं आपको जानकारी दे देता हूँ, जो आपको जानकारी अच्छी लगे आप अपने लिए इस्तेमाल करो, जो दूसरों के लिए इस्तेमाल हो सकती है उनको बताओ, फ़ायदा होता रहे, आप भी मुझे याद करते रहो, ऊपर वाले की कृपा बनी रहे, जिस कर्म के लिए मैं बैठा हूँ वो करता रहूँ, बस यही मेरी एक उद्देश्य है और यही एक मंशा है। और इसके साथ साथ आने वाली वीडियोस में देखिए कुछ और चीज़ें भी ज्योतिषियों के लिए भी मैं बताने वाला हूँ। कुछ अब बात करते हैं कि वो पहले भाव की, आखिरी घर की, ये क्या लॉजिक्स हैं, ये भी मैं आगे बताऊंगा। बाकी जो लोग किताबें, अभी किताबों का, मेरी किताबों का भी काम चल रहा है, इन बिटवीन जो लोग पढ़ रहे हैं किताबें, वो थोड़ा जनरल और अच्छी किताबें पढ़िए, क्योंकि ये मार्केट में बहुत तरह की उल्टी सीधी लाल किताब के नाम से किताबें, उनको मत पढ़िए, कभी समझ नहीं आएंगी, उल्टा सीधा ज्ञान ले बैठोगे। आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, ओरिजिनल ऑथेंटिक किताबें हैं पंडित वेणी माधव जी की, इसके अलावा कोई किताबें मत पढ़िए। हाँ, अगर आपको किताबें लेने में कहीं से दिक्कत आ रही है तो आप मुझे व्हाट्सएप करिए, आपको दिल्ली से डिस्काउंट प्राइस में ओरिजिनल किताबें आपके एड्रेस तक पहुंचवा दी जाएंगी। तो इन उपायों को, इन जानकारियों को दिमाग में बिठा के रखिए। उपायों की तरफ बाद में भागना है, पहले परहेज की तरफ आप दिमाग में बिठा के रखिए कि परहेज क्या-क्या होते हैं, डूज एंड डोंट्स, उनको फॉलो करिए, उपाय करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बाकी ऐसे ही जानकारियों का सिलसिला चलता रहेगा, आपके लिए जानकारियाँ लेकर आते रहेंगे। शर्मा जी दोबारा अपनी चेयर पर बैठेंगे, आपको जानकारी दे देंगे। आपको जो पसंद हो, जो आपके लायक हो, करते रहिए। बाकी ऐसे ही जानकारियों का सिलसिला चलता रहेगा। आप अपना प्यार बनाए रखिए, वीडियोस को शेयर करते रहिए और किस तरह से आपके और जानकारियाँ चाहिए उनके कमेंट्स करते रहिए। बाकी अगर आपको लगता है कि इस वीडियो में आप कुछ कमेंट कर सकते हैं तो कमेंट करिए, और अगर नहीं भी करना चाहते हैं तो जय माता दी लिखकर छोड़ दीजिए, मैं समझूंगा आपका प्यार मुझे मिल गया। बाकी मिलते हैं, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।